जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel BSc AIM WITH SHIVAM में, और मैं शिवम दुबे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, B A B S C B com second year fourth semester के स्टूडेंट्स के लिए ये food processing यानी कि खाद्य प्रसंस्करण की अंतिम क्लास रहेगी। इससे पहले हम आपको मात्र एक वीडियो में संपूर्ण food processing खाद्य प्रसंस्करण को complete कर चुके हैं। अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो ज़रूर देखें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में share कर देंगे आपके साथ, ठीक है। और वो वाली क्लास और आज की इस क्लास को दोनों को देख करके चले जाना, आपका काम हो जाएगा। आप सबकी बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी, इस वजह से हमने इस क्लास को डिज़ाइन किया है। साथ ही हम आपको बताना चाहेंगे, इस क्लास को आपके एग्जाम को ध्यान में रख करके one liner के फॉर्म में हमने क्वेश्चंस को लिया है और सारी चीज़ों को बेहतरीन रणनीति के साथ सब समझने के बाद कि कहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, तब हमने इस क्लास को बनाया है। बिल्कुल सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से हमने आपके लिए डिज़ाइन किया था। साठ से ज़्यादा नंबर आपके इस वीडियो को देखने के बाद पक्के हो जाएंगे। One liner के फॉर्म में सारी चीज़ें रहेंगी, आप लिखते हुए चले जाओ, है ना, क्योंकि टाइम जो है आपके पास बहुत कम बचा है। अब पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहेगा, थोड़ा सा फास्ट चलेंगे और वीडियो आप अंत तक वॉच करेंगे, ठीक है। बहुत बढ़िया। रम जो है वो तैयार होती है। रम कैसे तैयार होती है? तो गन्ने के रस से रम तैयार होती है। सेकंड क्वेश्चन है, पोषण के लिए पौष्टिक तत्वों में शामिल है। तो पोषण के लिए जो पौष्टिक तत्वों में शामिल है वो है कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन, खनिज लवण और जल। और हमने आपको बताया भी था कि एक संतुलित आहार में सारे पौष्टिक तत्व या फिर पोषक तत्व विद्यमान होने चाहिए। अब आप कह रहे होंगे सर पोषक तत्व क्या है? तो जो पोष जो पौष्टिक तत्व है उन्हीं का दूसरा नाम है पोषक तत्व। बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन। चलिए तीसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहेगा, मानव शरीर की प्राथमिक आवश्यकता है। तो भाई साहब रोटी, कपड़ा, मकान जो है मानव शरीर की प्राथमिक आवश्यकताएं कही जाती हैं। थोड़ी सी अच्छी लैंग्वेज में अगर हम देखें तो भोजन, वस्त्र और आवास मानव शरीर की प्राथमिक आवश्यकता हो जाएगी, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर फोर, हमारे शरीर को पोषित करता है। तो क्या पोषित करता है? भोजन जो है हमारे शरीर को पोषित करता है, पालन हमारे शरीर का करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, भोजन जो रोगी को दिया जाता है, रोगी को स्वास्थ्य लाभ देने के लिए जो भोजन देते हैं उसको उपचारात्मक भोजन या फिर उपचारात्मक आहार कहते हैं। आप सारी चीज़ों को अच्छे से समझते हुए चल रहे होंगे। छः नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर रहेगा, त्वचा व आंखों को सुरक्षित रखता है। तो त्वचा और आंखों को विटामिन जो होती है वो सुरक्षित रखती हैं। और विटामिन कौन सी? तो आप कहेंगे सर विटामिन ए जो सुरक्षित रखती है। विटामिन की खोज किसने करी? तो भाई साहब फंक ने विटामिन की खोज करी, उन्नीस सौ ग्यारह में करी। और विटामिन कितनी है? तो आप कहेंगे सर छः है, A B C D E K, ठीक। और विटामिन ए का नाम क्या है? तो इसका नाम है रेटिनॉल, ठीक है। क्या नाम है? रेटिनॉल। बी का क्या है? थायमीन। सी का क्या है? आप हमें कमेंट में बताओ जल्दी से, ठीक है, आप हमें कमेंट में बताओ। जल में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? तो आप कहेंगे सर बी और सी जो है जल में घुलनशील विटामिन है। वसा में घुलनशील की बात करेंगे तो ए डी ई के वसा में घुलनशील विटामिन हो जाएंगे मेरे भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन अब आपकी स्क्रीन पर रहेगा, अचार को सुरक्षित रखने वाले तत्व कौन कौन से हैं? तो देखो अचार को जो सुरक्षित रखने वाले तत्व हैं वो है आपका नमक, मसाले, तेल, सिरका, और जो बर्तन होता है जैसे स्टील का हुआ या फिर कांच का, वो भी सुरक्षित रखता है, है ना। लैक्टिक एसिड, तो ये सारी चीज़ें अचार को सुरक्षित रखने वाले तत्वों के अंतर्गत आती हैं। उम्मीद करता हूँ आप अपने माइंड में सेट करते चल रहे होंगे, ठीक है। सीधा क्वेश्चन आएगा, आपका ये पढ़ा हुआ रहेगा तो आपके माइंड में सेट हो जाएगा। वीडियो को एक से दो बार देख लेना अगर आपको एक बार में चीज़ें क्लियर नहीं होती हैं तब। दस नंबर का प्रश्न, अचार के प्रकार हैं, तो आप कहेंगे सर अचार जो है वो चार प्रकार का होता है। कौन कौन से प्रकार का होता है? तो आप कहेंगे सर चार प्रकार का है, सिरका वाले अचार, तेल वाले अचार, किण्वित अचार और बिना किण्वन के बनाए गए अचार। ठीक, अब टाइम नहीं है इतना, नहीं तो उन सबको एक्सप्लेन कर देता मैं। चलो कुछ चीज़ें हैं मैं आपको बता भी देता हूँ। चलिए देखो, अचार तैयार करने की जो विधि होती है, सबसे पहले हमारे यहाँ तो देखो विदेशी और अगर भारतीय अचार की अगर हम विधि की बात करें तो दो चीज़ें मेनली यहाँ पे देखी जाती हैं। मसालों का प्रयोग ज़्यादा और सब्जियों का प्रयोग जो है हम कम करते हैं। मसालों का प्रयोग हम ज़्यादा करते हैं, सब्जियों का प्रयोग हम कम करते हैं, फलों का प्रयोग हम ज़्यादा करते हैं। और विदेशों में क्या है, इसका जस्ट उल्टा होता है। देखो हमने लिखा भी यहाँ पे, विदेशों में जस्ट उल्टा होता है। विदेशों में क्या करते हैं, मसालों का प्रयोग जो है वो कम करते हैं अचार में, ठीक, और सब्जियों का प्रयोग ज़्यादा करते हैं और फलों का प्रयोग कम करते हैं। तो हमारे यहाँ से जस्ट इसका क्या है, अपोजिट है, जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा मेरे भाई। देखो अचार तैयार करने की जो विधि होती है तो उसमें होता है फलों का चुनाव करना, फलों को धोना, फलों को छीलना, काटना, यही सब तो होता है। फिर फलों को उबालते हैं हम, फलों का मसाला तैयार करते हैं, टुकड़ों में मसाला जो है वो मिलाते हैं, तेल डालते हैं, ढक्कन लगाते हैं, ये सब चीज़ें हैं। अचार को आप सुरक्षित कैसे रखेंगे आप सबको वो भी पता होगा, बताओ। देखो हम सब जो हैं कहीं ना कहीं गाँव से जुड़े हुए हैं, है ना, तो ये सारी चीज़ें अपनी माँ वगैरह करती हैं तो आपने देखा भी होगा। अचार को तेल में डुबोकर हम रखते हैं नमक द्वारा, है ना, सिरके में डुबोकर रखते हैं, या फिर अचार को, अचार में राई हींग का प्रयोग करके उसे सुरक्षित रखते हैं। अचार को तेल मसाला या फिर नमक के द्वारा हम उसे सुरक्षित रखते हैं, या फिर अचार को बिना तेल के भी सुरक्षित रखा जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हैं वो विधि हैं। और अगर हम आपको और बताएं थोड़ा सा, तो धूप द्वारा हम अचार को सुरक्षित रखते हैं, नींबू के रख रस में भी हम सुरक्षित रखते हैं, सोडियम बेंजोएट द्वारा हम अचार को सुरक्षित रखते हैं। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप अपनी अपने माइंड में सेट कर लेना। आप आपसे अगर कोई पूछ ले कि बताओ भाई सोडियम बेंजोएट का यूज़ कहाँ करते हैं, तो आप कहेंगे सर अचार को सुरक्षित रखने में सोडियम बेंजोएट का यूज़ किया जाता है। बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन। नेक्स्ट बात करेंगे बारह नंबर का प्रश्न, है ना, तोड़ के आना कल एग्जाम में। बिल्कुल दोनों वीडियो को देख के ही जाना, और ऐसा ना करना कि आप इसको ही देख के चलेगा, दोनों को देख लेना, इसको और इसको, बस आपको फिर किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, बस आप बहुत अच्छे से अपना लगा देंगे। अचार बनाने की जो विधियाँ हैं वो कौन कौन सी हैं, तो एक भारतीय शैली है और एक विदेशी शैली है। अब भारतीय शैली में क्या है, तो भाई नमक, मसाले, नींबू का रस, इस द्वारा जो है अचार को हम सुरक्षित रखते हैं, अचार को बनाते हैं। विदेशी शैली में क्या करते हैं, तो भाई सिरका फिर एसिटिक एसिड का घोल में जो है अचार को रखा जाता है। तो ये विधि हो गई आपकी विदेशी और भारतीय।
चलो, अचार निर्माण कला का जन्म कहाँ से हुआ? तो हम कहेंगे सर पूर्वी देशों में, पूर्वी देशों से जो है अचार निर्माण कला का जन्म हुआ। अगर देखो हम मिस्र के जो लोग थे वहाँ के, तो हम वहाँ से बात करें तो ये बटेर का अचार या फिर बतख का अचार है ना, ये सब मसाले वगैरह मिला के खाते थे, तो वहीं से कहीं ना कहीं अचार का हम कह सकते हैं कि जन्म हुआ। ये पुराना इतिहास है, अब हमें नहीं पता क्या है, हमने भी कहीं पढ़ा है इसलिए हमने आपको बता दिया। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट, फलों का वर्गीकरण कितने भागों में किया जाता है? तो आप कहेंगे सर चार भागों में किया जाता है। देखो यार एक बात और बताऊँ, मुझे अब मैं क्या ही बताऊँ आपको, पता नहीं लोग कैसे किसी जीव को खा लेते हैं, है ना। मैं तो यही कहूँगा भाई शाकाहारी बनो, है ना। आपसे एक और एक बार और हमने एक वीडियो में आपसे कहा था कि शाकाहारी बनो। एक किसी बच्चे ने हमें कमेंट भी किया था, वो कह रहा था कि आप अंडे खाने का एकमात्र रीज़न बता दो कि इससे क्या नुकसान है, है ना। आप भैया सर्च कर लेना गूगल पे, आप जहाँ पे भी जानते हो वहाँ सर्च कर लेना, आप पता चल जाएगा कि क्या-क्या नुकसान होते हैं इससे, ठीक है भाई। शाकाहारी बनो, दाल जो आपकी चीज़ें वो वहाँ पे पाई जाती हैं वो सब यहाँ पे भी तो पाई जाती हैं, सब्जियों में, दाल रोटी में, है ना। उनकी व्यवस्था है। देखो बाहर के जो बाहर कंट्रीज़ के जो लोग होते हैं उनकी व्यवस्था है, क्योंकि वहाँ अनाज, सब्जियाँ, फल नहीं उपलब्ध हो पाते हैं, इस वजह से उन्हें ये सब चीज़ें खानी पड़ती हैं। और हमारे यहाँ देखो ये सब चीज़ें होने के बाद भी हम किसी जीव को खाएँ, ये तो पाप हुआ ना, ये तो गलत बात हुई ना, आपको ये समझना पड़ेगा। चलो बात करेंगे नेक्स्ट जो है हमारे फलों का वर्गीकरण कितने भागों में किया जाता है? तो आप कहेंगे सर चार भागों में किया जाता है, बीजयुक्त फल, सरस फल या फिर बेरी। नेक्स्ट है पुंज फल, नेक्स्ट ही बात करेंगे संगठित फल, ठीक है। तो ये जो है चार आपके हो जाएंगे। आपसे अगर कोई पूछ ले कि फलों का वर्गीकरण कितने भागों में किया जाता है तो आप कहेंगे सर चार में। और आपसे अगर ऐसे भी ऑप्शन देके पूछ ले कि बताओ इनमें से कौन फल के वर्गीकरण में शामिल नहीं है और अलग दे दिया, तो आप ये चारों को आप अगर याद रख लेंगे, अगर एक अलग से होगा, तीन इनमें से होंगे तो आप उसे पहचान जाएंगे, ठीक है। चलो अब बीजयुक्त जो फल है वो आम है, आलूचा है और बेर हो जाएंगे। अब देखो आम में क्या होती है, उसकी जो गुठली निकलती है आपको पता होगा भाई, वही क्या है उसका बीज हो जाएगा। ऐसे ही बेर में होता है, है ना। सरस फल, सरस फल की हम बात करेंगे तो ये अंगूर है, टमाटर हैं, ये सरस फल कह, कहे जाते हैं, इनका गूदा जो है वो खाया जाता है। पुंज फल की बात करें तो ये गुच्छों में रहते हैं, जैसे अंगूर हुआ, शरीफा हुआ, है ना। अब गुच्छों में तो ये अंगूर यहाँ पे भी रहेगा, लेकिन इसका गूदा हम खाते हैं। टमाटर जो है वो छोटे छोटे वो टमाटर लगते हैं तो वो ऐसे लगते हैं, है ना, वो भी गुच्छे में लगते हैं। चलिए संगठित फल की बात करें तो अनानास या फिर सहतूत जो है वो संगठित फलों के अंतर्गत आते हैं। अब एक क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, लिख लो कॉपी में चाहे माइंड में याद रख लो, सीधा आएगा। फलों में अभोज्य भाग जो है वो कितने परसेंट होता है? तो आप कहेंगे सिर्फ थर्टी नाइन परसेंट होता है। अब भोज्य भाग तो इसे घटा देना हंड्रेड में से, पता चल जाएगा आपको। और अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार लाइक कर दो, है ना, हमें भी ऊर्जा आ जाए, हमें भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाए कि हम और वीडियोज़ आपके लिए लेकर के आ पाएँ। कमेंट में बताना आपके सब्जेक्ट की मैराथन क्लास देखना चाहेंगे। सोलह नंबर का प्रश्न, खाद्य पदार्थों के परिरक्षण की कितनी विधियां हैं? तो आप कहेंगे सर पांच विधियां जो हैं खाद्य पदार्थों के परिरक्षण की हैं। अब देखो कैसे कैसे हम परिरक्षण करते हैं।
चलिए, पहला तो है डिब्बाबंदी, दूसरा है बर्फ में जमाना, तीसरा है शक्कर मिलाना, चौथा है सुखाना, और पांच की बात करेंगे तो निर्जलीकरण से परिरक्षण जो है उसका किया जाता है। ये सब खाद्य पदार्थों की को सुरक्षित रखने की विधियां हैं। सत्रह नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर रहेगा, भोज सामग्री को सड़ने से बचाने, ये बचाने वाला जो प्रश्न है मैंने ऊपर करा दिया है कि संरक्षित कैसे रखें। भोज्य पदार्थों या भोज्य सामग्री को सड़ने के जो कारण हैं, रीजंस क्या हैं इनके कि क्यों सड़ जाती हैं, तो वो देखो आप। एक तो बैक्टीरिया है, ईस्ट है, मोल्ड्स है, इन, इन सब की जो वृद्धि होती है उस वजह से, या फिर एंजाइमों की जो क्रिया होती है। भोजन जो है काफ़ी टाइम तक अगर आप रखे रहते हैं, जैसे आज का भोजन कल कर रहे हैं या फिर पाँच छः घंटे या सात घंटे दस घंटे रख दिया, उतना ज़्यादा नहीं, लेकिन ये ज़रूर हम कह सकते हैं कि उसकी ताकत थोड़ी सी कम हो जाती है। ठीक है, कहते हैं ना कि ताज़ा भोजन ताज़ा फल बीमारी हर लेता है, है ना। तो सीधी बात यही है कि जितना ताज़ा फल रहेगा, जितना ताज़ा भोजन रहेगा, जितना गर्म रहेगा। गर्म का मतलब ये नहीं है कि सीधा आप बिल्कुल आया और गर्म गर्म खा लिया, है ना, ऐसा ना हो कि आप, है ना, मुँह जला लो अपना। तो देखो क्वेश्चन कैसा आएगा एग्जाम में, क्वेश्चन ऐसा आएगा कि आपसे पूछ लेगा कि बताओ इनमें से क्या है जो भोज्य पदार्थ को, अ, सड़ाते हैं या उनके कारण बनते हैं, बैक्टीरिया, ईस्ट, मोल्ड, या फिर एक अलग दे दिया, है ना, या फिर पूछ लिया कि इनमें से कौन नहीं है जो नहीं सड़ाता है। तो आपको अगर ये पढ़ा हुआ रहेगा तो आपके माइंड में तुरंत क्लिक कर जाएगा वहाँ पे। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे अठारह नंबर के प्रश्न की, भाप द्वारा पकाने की विधियाँ। तो आप कहेंगे सर तीन विधियाँ। भाप द्वारा पकाने की कितनी विधियाँ? तो आप कहेंगे सर तीन विधियाँ हैं, बफाना, बिना आर्द्रता के पकाना और बाष्प के दाब से पकाना। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपके माइंड में मैं कोशिश कर रहा हूँ कि सेट होती चले जाएँ और आप बिल्कुल एग्जाम में बहुत बेहतरीन, बहुत उम्दा करके आएँ और अपने माता पिता का नाम रोशन करें। ठीक है, B S C M S Shivam study platform आपके लिए हर तबके के गरीब से गरीब भाई बहनों के लिए हमेशा खड़ा है, अंतिम सांस तक जो है हम आपके लिए रहेंगे। नेक्स्ट बीस नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, दूध में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? तो दूध में भाई साहब केसीन नामक जो प्रोटीन है वो पाई जाती है। आप सबको पता होगा दूध को संतुलित आहार कहते हैं, सर्वोत्तम आहार भी दूध को ही कहा जाता है। इक्कीस नंबर का प्रश्न, दूध में थक्के के रूप में जमने वाली जो प्रोटीन है उसको क्या कहते हैं? तो लैक्ट एल्व्यू कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? लैक्ट एल्व्यू कहते हैं। इस बात को भी अपने माइंड में सेट कर लो। देखो तीन क्वेश्चन हमने यहाँ से आपको complete करा है। कौन कौन? पहला तो ये कि दूध में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है, तो आप कहेंगे सर केसीन नामक प्रोटीन पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो complete कराया वो है दूध में थक्के के रूप में जमने वाली प्रोटीन, तो आप कहेंगे सर लैक्ट एल्ब्यू हो जाएगी। अब हमने एक क्वेश्चन और बताया आपको कि संपूर्ण आहार किसे कहते हैं, तो आप कहेंगे सर दूध को कहते हैं। ठीक है, एक बात और हम आपको बताएं अगर कि सर्वोत्तम आहार किसे कहते हैं, तो आप कहेंगे सर दूध को ही सर्वोत्तम आहार कहते हैं और संपूर्ण आहार भी कहते हैं। चलो अब देखो माता के दूध में कार्बोहाइड्रेट की जो मात्रा है वो कितनी होती है, तो माता के दूध में अगर हम कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो ये जो मात्रा है वो चार परसेंट होती है। इस बात को अपने माइंड में आप बहुत बढ़िया अच्छे से सेट करके रख लेना। चलो, दूध में खनिज लवण की मात्रा कितनी होती है? तो आप कहेंगे सर 0.6% जो है दूध में खनिज लवण की मात्रा होती है। इतना बात, इतनी बात जो है आपको अपने माइंड में सेट करनी पड़ेगी। चलिए अब जो चीज़ें हैं, अच्छा एक बात और बताओ आप हमें, दूध में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता है? है ना, दूध में विटामिन सी नहीं पाया जाता है, इतनी आप याद रखेंगे। विटामिन सी कहाँ पाया जाता है? तो आप कहेंगे सर खट्टे फलों में, खट्टे फलों में पाया जाता है। और किसके लिए उपयोगी है? तो रोगों से लड़ने की क्षमता देता है, मसूड़ों के लिए उपयोगी है। चौबीस नंबर का प्रश्न, केला में सर्वाधिक मात्रा में क्या पाए जाते हैं? तो आप कहेंगे सर कार्बोहाइड्रेट जो है केला में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं। सोयाबीन में प्रोटीन कितना पाया जाता है? तो आप कहेंगे सर 25 से 35 परसेंट सोयाबीन, सोयाबीन में प्रोटीन पाया जाता है। अब सोयाबीन क्या है? सोयाबीन की बात करें तो ये दाल के रूप में है ना, या फिर सब्जी के रूप में हम इसका यूज़ करते हैं। 26 नंबर का प्रश्न है, दालों में नहीं पाया जाता है, तो दालों में विटामिन सी नहीं पाया जाता है। दो चीज़ें याद रखेंगे, दूध में भी विटामिन सी नहीं पाया जाता है, दालों में विटा दालों में भी विटामिन सी नहीं पाया जाता है। फिर विटामिन सी का क्या होता है? तो विटामिन सी जो है खट्टे फलों में पाया जाता है, रोगों से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है, मसूड़ों के लिए उपयोगी है, अभी हमने आपको बताया भी था। अच्छा एक बात और बता दो, शर्करा युक्त सब्जियां कौन कौन सी हैं? तो आप कहेंगे सर अरबी, शकरकंद, आलू जो है वो शर्करा युक्त सब्जियां हो जाएंगी। फलों का प्रयोग किसमें किया जाता है? तो आप कहेंगे सर जैम, मुरब्बा और जेली बनाने में जो है फलों का प्रयोग किया जाता है। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन। सत्ताईस नंबर का प्रश्न, हमारे शरीर में कितना जल पाया जाता है? तो आप कहेंगे सर साठ परसेंट जल हमारे शरीर में पाया जाता है। अट्ठाईस नंबर का प्रश्न, तेल द्वारा भोज्य पदार्थों को क्या किया जाता है? तो आप कहेंगे सर तला जाता है। देखो तीन से चार क्वेश्चन यहाँ से complete होंगे, आएगा यहाँ से, है ना, उम्मीद है कि यहाँ से आए क्वेश्चन। तेल द्वारा जो है भोज भोज्य पदार्थों को क्या करते हैं? तो आप कहेंगे सर तला जाता है। पानी द्वारा भोज्य पदार्थों को तो आप कहेंगे सर उबाला जाता है। और तला भोज्य पदार्थ क्या होता है? तो आप कहेंगे सर देरी से पचेगा तला, और जल्दी कौन पचेगा? तो आप कहेंगे सर उबला हुआ जो है वो जल्दी पच जाएगा, याद रखेंगे। छीलकर भोज्य पदार्थों को क्या किया जाता है? तो आप कहेंगे सर छीलकर भी तला जाता है। ठीक, बहुत बेहतरीन। अब इन सबको याद रखेंगे, और अगर एक बार में वीडियो जो है क्लियर नहीं होती है तो आप दो से तीन बार क्लास को देखेंगे, है ना, बिल्कुल समझ जाएं उन चीज़ों को। तैंतीस नंबर का प्रश्न, दूध के कितने प्रकार होते हैं? दूध कितने प्रकार का होता है? तो आप कहेंगे सर पांच प्रकार का दूध होता है, संपूर्ण दूध, बसा रहित दूध, खमीरीकृत दूध, गाढ़ा दूध और पाउडर दूध। ठीक है, अब टाइम इतना नहीं है, नहीं तो मैं इनको, इनको भी एक्सप्लेन करता आपके सामने। शेयर करो क्लास को, है ना, कुछ और क्वेश्चन बचे हैं उनको भी मैं complete कराता हूँ, लेकिन शेयर करो जल्दी से, आपके दोस्तों तक पहुँच जाए, वो भी बेचारे परेशान हो रहे होंगे, उनका भी भला करो। चौंतीस नंबर का प्रश्न, प्रोसेसिंग को कहा जाता है। भाई प्रोसेसिंग को क्या कहा जाता है? तो आप कहेंगे सर स्टेरिलाइजेशन जो है प्रोसेसिंग को कहते हैं। पैंतीस नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर रहेगा, खाद्य पदार्थों में जीवाणुओं का निष्क्रिय जो है वो कैसे किया जाए? खाद्य पदार्थों में जीवाणु को निष्क्रिय कैसे किया जाए? क्या प्रोसेसिंग से किया जाए, डिब्बाबंदी से, या इन दोनों से ही? तो हमने इसको इस वजह से लिया है कि अगर हम आपको प्रोसेसिंग बता देते, डिब्बाबंदी वहाँ पर दिख जाता तो हो सकता है आप दोनों ही लगा देते। तो इसका आंसर बिल्कुल सही कौन है? तो आप कहेंगे सर केवल प्रोसेसिंग से जो है खाद्य पदार्थों में जीवाणुओं को निष्क्रिय किया जाता है।
छत्तीस नंबर का प्रश्न, अचार को उपचारित करने में मुख्यतः किसका उपयोग किया जाता है? तो आप कहेंगे सर नमक का उपयोग जो है उपचारित करने में इसका किया जाता है। चलिए नेक्स्ट, एमएसजी क्या है? भाई यहाँ से मुझे लग रहा है कि ये आएगा, है ना। एमएसजी का उपयोग क्या है? तो आप कहेंगे सर स्वाद बढ़ाने के लिए एमएसजी का उपयोग करते हैं। और ये है क्या? तो भाई मोनोसोडियम ग्लूटामेट है, अमीनो एसिड निकालने वाला, स्वाद के लिए इसका उपयोग किया जाता है। एएफडी क्या है? तो एएफडी जो है वो तुरंत फ्रीज सुखाने वाले ये चीज़ हैं, तुरंत फ्रीज सुखाने के लिए इसका हम यूज़ करते हैं, ठंडे करने के लिए, सुखाने के लिए इन सब चीज़ों का यूज़ करते हैं। और अगर हम क्वेश्चंस की बात करें थोड़ा बहुत और हम आपको बताएं अगर, तो आप याद रखेंगे अपोषण की जो स्थितियां हैं वो कितनी होती हैं? तो आप कहेंगे सर अपोषण की स्थितियां दो होती हैं, और पोषण की कितनी होती हैं? तो आप कहेंगे सर पोषण की अवस्थाएं चार होती हैं। कितनी होती हैं? चार होती हैं भाई पोषण की अवस्थाएं। तो इन सारी चीज़ों को आप याद रखेंगे। धान के कूटे जाने से पौष्टिक तत्व कैसे हो जाते हैं? तो आप कहेंगे नष्ट हो जाते हैं। और नष्ट तो हो जाते हैं, कौन सा नष्ट हो जाता है धान को कूटे जाने से? तो आप कहेंगे सर थायमीन निकोटिनिक एसिड जो है वो नष्ट हो जाता है। एक प्रौढ़ व्यक्ति को प्रतिदिन कितनी मात्रा में दाल लेनी चाहिए? तो आप कहेंगे सर साठ से सत्तर ग्राम प्रौढ़ व्यक्ति को दाल लेनी चाहिए। दालों में कौन सा विटामिन नहीं होता? तो अभी हमने आपको बताया था विटामिन सी नहीं होता, दूध में भी नहीं होता है। चलो बहुत सारी क्लासेस हमने आपको food processing khadya prasankaran की कराई हैं, जरूर देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर देंगे। बाकी प्लेलिस्ट सबकी बनी हुई है। बच्चे कहते हैं कि सर आपने एक कैसी प्लेलिस्ट बनाई है, एक प्लेलिस्ट में दूसरे की दूसरी वाली क्लास <laughs> पड़ी है वहाँ पर। तो देखो भैया, हमने इस वजह से क्लास डाल दी थी कि ताकि आप अगर परेशान हो, आपको ना मिले, है ना, जो भी प्लेलिस्ट खुल जाए वहाँ से आपको कम से कम क्लास तो मिल जाए। इस वजह से आप बिल्कुल टेंशन ना लो, है ना, कोई ऐसी टेंशन नहीं है कि कौन सी क्लास पहले देखें, आप कोई भी क्लास पहले देख लो, पर प्लेलिस्ट से सारी चीज़ों को आप अच्छे से बेहतरीन तरीके से पढ़ लो। चार से पाँच क्लास शायद हैं, सारी पढ़ लो। और ये food processing जो केवल संपूर्ण एक वीडियो में हमने कराया था उसको जरूर पढ़ करके जाना, और ये जो आज की क्लास है इसको बहुत बेहतरीन करके चले जाओ, बस आपका काम हो जाएगा। बाकी पॉलिटिकल साइंस को मात्र एक क्लास में हमने हमने complete किया था, महामैराथन का बाप करके हम इस क्लास को लाए थे। तो अब इस क्लास को जरूर देखें जब आपका food processing या जब इसका पॉलिटिकल साइंस का आपका एग्ज़ाम हो। पाश्चात्य राजनीति चिंतन, माफ़ करना ये हमने सेकंड सेमेस्टर में डाल दिया, सेकंड सेमेस्टर नहीं है ये 4th semester है। कौन सा भाई? 4th semester है। चलो नेक्स्ट जो है आपका physical education yoga, शारीरिक शिक्षा एवं योग, इसको भी देख करके जरूर जाएं, है ना। आपका जब एग्जाम हो physical education yoga, इसकी भी बहुत अच्छे से हमने बेहतरीन तरीके से इसकी क्लासेस बनाई हैं, आप जरूर देखें। बाकी आप सबके लिए BSc AIM WITH SHIVAM का ही एक परिवार है, AIM WITH SHIVAM study platform, वो भी आ चुका है, है ना। इस पर हम बिल्कुल सरकारी नौकरी की तैयारी करेंगे बहुत अच्छे और एक बेहतरीन अंदाज में। तो बिल्कुल आप सब जुड़ जाएं। यहाँ पे जो चीज़ें हैं आपको mathematics, Hindi, GK, GS, current affair है, इन सब की क्लासेस को बेहतरीन तरीके से दिया जाता है। तीन से चार क्लास मैथमेटिक्स की उपलब्ध हैं, मात्र एक क्लास में एक टॉपिक को complete हमने वहाँ पे किया है, आप ज़रूर देखें। लिंक, लिंक जो है हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम वहाँ पे आपके साथ share कर देंगे।
हिंदी साहित्य की भी हमने तीन से चार क्लास बनाई है, मात्र एक क्लास में हिंदी साहित्य को भी हमने complete, complete किया है 4th semester के लिए, बहुत बेहतरीन और एक उम्दा तरीके से। तो बिल्कुल जरूर देखें इस क्लास को। B A B S C B com के लिए संपूर्ण food processing जिसकी हम बात कर रहे थे आपसे, ये वही क्लास है, वही वीडियो है खाद्य प्रसंस्करण। इसको जरूर देख करके जाएं अपने एग्जाम में, सारी चीज़ों को पढ़ लें बहुत अच्छे से और एक बेहतरीन तरीके से चीज़ों को आप complete करें। और जैसे ही आपका ये सब हो जाए उसके बाद जो है कंपटीशन हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अगर पसंद आया हो तो बिल्कुल लाइक ज़रूर कर दें वीडियो को और सब्सक्राइब कर लें अगर नए हो अपने परिवार पर। कमेंट सेक्शन में बताओ क्लास कैसे लगी, ठीक है, बताओ जल्दी क्लास कैसे लगी। और एग्जाम जब हो जाए ना तो फिर जरूर बताना कि कैसा एग्जाम गया। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय, हर हर महादेव।